हेलो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? मैं हूं हरबीर सिंह, स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने स्टडी चैनल स्टडी 24 Official में। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहां पर आपको सारी चीज़ें जेन्युइन मिलेंगी। और अगर आप एजुकेशन लाइन से हैं, शिक्षा से जुड़े हुए हैं, टीचिंग लाइन से हैं, तो आपके लिए ये चैनल काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो मॉर्निंग न्यूज़ में मैं आज आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट खबरें लेकर आया हूं। तो सबसे पहले बात करते हैं डी ट्रिपल एस बी की। जैसा कि आपको पता है कि नॉर्मलाइजेशन जिस हिसाब से हुआ है उसको लेकर काफ़ी कैंडिडेट्स में आक्रोश है। तो इसके खिलाफ कल सीएम केजरीवाल जी से कैंडिडेट्स ने Meeting करी थी और केजरीवाल जी ने आश्वासन दिया है कि जल्द ही इस पर कोई एक्शन लिया जाएगा। और जिस हिसाब से भीड़ थी, भीड़ को देखकर लग रहा है कि बच्चे काफ़ी नाखुश हैं और बच्चे जो कैंडिडेट्स हैं वो जस्टिस चाहते हैं और जस्टिस होना भी चाहिए, लेकिन एग्ज़ाम कैंसिल ना हो, नॉर्मलाइजेशन अच्छे से दोबारा हो जाए, इससे अच्छा कोई सॉल्यूशन नहीं है। तो साथियों, अभी मॉर्निंग न्यूज़ में मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें बताना चाहता हूँ। सबसे पहले कुछ कैंडिडेट्स अपने व्यूज़ दे रहे थे कि ये गलत है, जो धरना दिया जा रहा है, प्रदर्शन किया जा रहा है, ये गलत है। मतलब कल कुछ कमेंट्स भी आए थे जो अनवांटेड कमेंट्स थे, उन्हें देख के ये लगा कि ये टीचर, ये बंदे जो ऐसा बोल रहे हैं, अब्यूज कर रहे हैं, ये किस लेवल के टीचर है, ये एक सोचने वाली बात थी। हालांकि मैं जल्द ही चाहूंगा कि उन पे कोई एक्शन लिया जाए। अभी पहले इस काम से एक बार फ्री होके फिर इस पर भी एक्शन लिया जाए। वो चीज़ ले जाई जाएगी आगे कि सर, या जो भी कोर्ट में या कहीं भी, कि सर ये क्या चीज़ है, और मैं आप लोगों को ज़रूर दिखाऊंगा। उन लोगों के स्क्रीनशॉट मेरे पास हैं और वो चीज़ें मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगा कि ये लोग किस लेवल के टीचर हैं। ये सोचने वाली बात है। जो बच्चे, जो कैंडिडेट्स अच्छे से बात नहीं कर सकते, जिनमें बोलने की तमीज़ नहीं है, वो किस लेवल के टीचर बनेंगे? ये एक बहुत बड़ा मुद्दा बन चुका है नॉर्मलाइजेशन। अब एक बात बताइए आप लोग, अगर किसी के 115 नंबर, 110 नंबर लेके भी कंपटीशन से बाहर है, तो क्या वो अपने हक के लिए लड़े नहीं? क्या वो आपके हिसाब से चले?
और ये कैंडिडेट जो गलत बोलते हैं वो होते हैं जिनके 90 से 20 बढ़ गए, 30 बढ़ गए, तो इनको क्या लग रहा है कि यार हमारा काम आराम से हो गया, फ्री में हो गया, मतलब ना कोई मेहनत करी अच्छे से, आराम से हो गया। तो ये लोग वो हैं और बहुत दुख हुआ देख के। और आप टेंशन ना लें, एक बार ये काम हो जाए फिर इनकी सारी चीज़ें मैं आपको दिखाऊंगा कि किस लेवल के टीचर हैं। तो ये देख के बहुत दुख हुआ। इसके बाद आज विजेंद्र गुप्ता जी हैं, रोहिणी ईस्ट मेट्रो स्टेशन, वहां पर आपको पहुंचना है 9 बजे। नॉर्मलाइजेशन के खिलाफ आवाज़ उठानी है, अपने रोल नंबर की कॉपी आपको साथ लेके जानी है और जो आपका रिजल्ट है उसकी कॉपी आपको साथ लेकर जानी है। तो आप ज़रूर पहुंचें। लास्ट वाली जो वीडियो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसमें उसका लिंक भी है, ग्रुप का लिंक है, आप वहां से सीधा ज्वाइन हो सकते हैं और आराम से वहां पर पहुंच सकते हैं। तो उम्मीद यही है कि जस्टिस आप लोगों के साथ ज़रूर होगा, नॉर्मलाइजेशन में ज़रूर कुछ ना कुछ बदलाव किया जाएगा और होना चाहिए। और ये चीज़ें ऐसे नहीं होती कि हम आप लोगों के हिसाब से चलें, नहीं, जो सही है उसके हिसाब से चला जाएगा, क्योंकि ये चैनल नहीं है, ये एक फैमिली है। और जो कुछ ऐसे असामाजिक तत्व हैं, मैं आपको बताऊं, काफ़ी ऐसे कैंडिडेट्स हैं जो जिनका रिजल्ट आ चुका है, जो पास हो चुके हैं, वो भी इतने पोलाइटली बात कर रहे हैं, इतने आराम से अपनी मांगे रख रहे हैं कि सर एग्जाम कैंसिल ना हो और नॉर्मलाइजेशन में बदलाव हो जाए, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि उनको पता है कि उनके मार्क्स हैं, उनको पता है उनके मार्क्स अच्छे हैं। अगर नॉर्मलाइजेशन में बदलाव होता है, सही तरीके से भी होता है, तो उनके साथ उनके और साथियों को भी फायदा होगा जो इस कंपटीशन में हैं। तो साथियों उम्मीद यही है कि सारी चीजें अच्छी होंगी। Good bye, take care, thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।